So Hello Everyone, Guys, यह है लूपिन के quarter 1 के result तो आगे यहाँ पर देखेंगे कि इस share के results यहाँ पर कैसे आए हैं तो शुरुआत करेंगे हम यहाँ पर इस share के total income से तो yearly basis में यहाँ पर जो income है वो around यहाँ पर 34,956 million था जो quarterly basis में 41,676 million यहाँ पर हो किया है quarterly basis में यहाँ पर जो share के income में वो यहाँ पर increase हुई है total expenses yearly basis में 29,468.5 million था जो quarterly basis में 31,229.3 million यहाँ पर हो किया है income के साथ यहाँ पर जो है share के expense भी increase हुए है net profit yearly basis में 4,769 million था जो quarterly basis में 8,891.8 million यहाँ पर हो किया है अब देखेंगे earning पर share को तो वो yearly basis में यहाँ पर 10,48 पैसे था जो quarterly basis में increase होके 19,51 पैसे यहाँ पर हो किया है तो overall analyze करने के बाद देख सकते हैं share के result यहाँ पर काफी जादा बढ़िया देखने को मिले है अब देख लेते हैं यहाँ पर इस share के price level को तो maximum target जो है इस मंतक का share का around वो वैसे यहाँ पर 2,050 रुपे के round या उससे above देखने को मिल जाएगा तो hold करके रखना चाहे तो आप इस share को यहाँ पर जो है long term के perspective से भी hold करके रख सकते हैं